Is video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप WhatsApp पर जो स्टेटस लगाते हो वो आप Facebook पर भी शेयर कर पाओगे, ठीक है। तो WhatsApp ने हमको एक ऑप्शन दिया है जिससे कि हम WhatsApp पे जैसे ही स्टेटस लगाएंगे, जैसे कि यहाँ पे देखिए हम WhatsApp पर कोई भी स्टेटस सेलेक्ट करके अगर लगाते हैं तो वो हमारा automatic Facebook पर भी शेयर हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे चैट्स के बगल में जो स्टेटस या फिर अपडेट्स वाला सेक्शन होता है उसमें आप चले जाओ, ठीक है। उसके बाद स्टेटस वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट्स मिलते हैं, तो यहाँ पे दो थ्री डॉट्स मिलते हैं, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, ठीक है। तो नीचे की तरफ जो स्टेटस की लाइन में हमारा थ्री डॉट्स है इस पर क्लिक करके, ठीक है, हमको स्टेटस प्राइवेसी में चले जाना है। स्टेटस प्राइवेसी में आने के बाद यहाँ पे आ, इसके नीचे एक ऑप्शन मिलता है share my status updates across my accounts. तो यहाँ पे Facebook का अकाउंट हमको ऐड करना है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि tap to add your account, तो इस पे हम टैप करेंगे और अपना जो अकाउंट है Facebook का वो लिंक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे दिखा रहा है कि easily share your status to Facebook without leaving WhatsApp, यानी कि जो स्टेटस आप यहाँ WhatsApp पर लगाओगे वो ईजिली Facebook पर भी शेयर हो जाएगा। तो यहाँ से आप शेयर कर सकते हो। हमको क्या करना है, हमको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग आ रहा है, हमको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद हमें एग्री कर देना है, ठीक है। एग्री करने के बाद हमारा जो ऑप्शन है ये इनेबल हो जाएगा और अब हम जो भी स्टेटस लगाएंगे वो हमारा Facebook पर भी, ठीक है, शेयर होगा। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना है, आपको दोबारा इसी ऑप्शन में जाके ऑलवेज शेयर टू Facebook को ऑन कर देना है, अगर आप चाहते हो कि आपका सारा स्टेटस शेयर हो जाए, ठीक है। तो जब भी आप कोई स्टेटस अब लगाओगे तो वो ईज़िली Facebook स्टोरी पर भी शेयर हो जाएगा WhatsApp पर स्टेटस के साथ साथ। और disable status sharing to Facebook, अगर आप नहीं चाहते हो कि ये शेयर हो तो आप डिसेबल भी कर सकते हो। इस तरीके से आप WhatsApp के स्टेटस को ईज़िली Facebook पर शेयर कर सकते हो। और ये है WhatsApp का नया फीचर अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.